Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, जैसा कि मैंने कम्युनिटी पोस्ट भी आपको बता दिया था कि मेरा मोबाइल गुम हो जाने के कारण मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही थी। पुनः मोबाइल लेने और उसको सेटअप करने में थोड़ा समय लगा दोस्तों, और पुनः मैं आ गई हूँ। अब डेली बेसिस से मैं कोशिश करूँगी आपके परीक्षा तक सुबह और शाम दोनों टाइम दो वीडियो अपलोड करूँ। जैसा कि आपके पास अब टाइम बहुत कम है, अब मेन मेन चीज़ों को आप फोकस कीजिए और मैं डेली बेसिस प्रैक्टिस करा रही हूँ। और मैं आज के सेशन में पचास एम सी क्यू क्वेश्चंस हैं। कल से मैं दोस्तों एक एक्यूरेट क्वेश्चंस लाऊंगी, कम ही क्वेश्चन लाऊंगी, इंग्लिश हिंदी दोनों में प्रैक्टिस रहेगा। तो मेरे साथ जुड़े रहिए और अच्छे प्रैक्टिस कीजिए और अच्छा परफॉर्म कीजिए। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, आवृत्ति सारणी यानी फ्रिक्वेंसी टेबल में एफ द्वारा दर्शाया जाता है। तो दोस्तों आपने केंद्रीय प्रवृत्ति की माप पढ़ा होगा, एफ द्वारा आवृत्ति कॉलम यानी फ्रीक्वेंसी कॉलम को दर्शाया जाता है। नेक्स्ट है, किस विज्ञान में बल का अध्ययन किया जाता है? देखो देखिए दोस्तों, मैंने टी आई टू में भी अच्छे से प्रैक्टिस कराया हुआ था, उन्यासी अस्सी वीडियोज़ का मैंने प्रैक्टिस कराया हुआ है। उन सभी वीडियोज़ को पुनः आप जाके देखिए। एंड दोस्तों जैसा कि ये क्वेश्चन जो है किस विज्ञान में बल का अध्ययन किया जाता है, एक क्वेश्चन टी आई टू में आया भी था। टी आई टू में क्वेश्चन था कि वह क्षेत्र जहां बलों का अध्ययन फोकस में रहता है वह क्या कहलाता है। याद रखिए, जिसमें बल पर अध्ययन फोकस में रहता है वह काइनेटिक्स कहलाता है, ठीक है, काइनेटिक कहलाता है या काइनेटिक्स कहलाता है। याद रखिएगा, जहाँ पे बल का अध्ययन फोकस में हो यानी बल पर जोर दिया जा रहा है वहाँ काइनेटिक्स होगा। लेकिन जहाँ पे बल के पर जोर न देकर के वस्तुओं में किस प्रकार से गति होती है उस पे जोर दिया जाए तो वो आपका होगा काइनेमेटिक्स यानी कि शुद्ध गति विज्ञान। याद रखिएगा, काइनेटिक्स जिसमें बल का अध्ययन केंद्र में होता है, फोकस में होता है, जिसमें बल का अध्ययन किया जाता है, बल पर जोर दिया जाता है। और काइनेमेटिक्स क्या होता है? शुद्ध गतिकी विज्ञान। काइनेमेटिक्स के अंतर्गत बल से संबंधित क्रियाओं का अध्ययन न करके उनके परिणामों के आधार पर जो गति में परिवर्तन होता है उसका अध्ययन किया जाता है काइनेमेटिक में। और काइनेटिक में बल का अध्ययन। याद रखिएगा, दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा। जहाँ पे बल में बल पर जोर दिया रहे क्वेश्चन पर तो काइनेटिक होगा, और बल पर न जोर देकर के वस्तुओं में जो गति में परिवर्तन होता है उस पर वो जोर दिया रहेगा तो काइनेमेटिक्स को होगा। आई होप कि आपको एक क्वेश्चन समझ में आया होगा। दोस्तों उस बार काइनेटिक पूछा है तो इस बार काइनेमेटिक्स अवश्य पूछेगा, इसलिए इसको जरूर ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से मनोरंजन के साधन है तो खेल, लोक नृत्य, संगीत, ये सभी हैं। एंड नेक्स्ट है, मनोरंजन हमें देता है दोस्तों, सामाजिक समानता भी देता है, साथ मिलकर के हम खेलते हैं, कार्यकुशलता में वृद्धि होती है एंड मानसिक और शारीरिक शक्तियों का विकास होता है। उपरोक्त सभी चीज़ें यहाँ पे लाभ होता है। एंड नेक्स्ट है, मनोरंजन कितने प्रकार के होते हैं? जैसे कि आपने देखा होगा, मैंने पढ़ाया हुआ है sports psychology में कि शासकीय, स्वयंसेवी, निजी, व्यापारिक, ये चार प्रकार के मनोरंजन होते हैं। यहाँ पे चार राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, शैक्षिक संस्थान मनोरंजन कार्यक्रम संचालन का मुख्य साधन है, ये बात तो सत्य है। नेक्स्ट है, अभी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मिलेंगे, पूरा क्वेश्चन देखिएगा, एक भी क्वेश्चन स्किप मत कीजिएगा दोस्तों, आपके पास अब टाइम नहीं है। परीक्षण यानी टेस्टिंग का मापन निर्भर करता है, तो कोई भी परीक्षण हम माप कर रहे हैं तो उसके लिए मैंने आपको बताया हुआ था टेस्ट मेजरमेंट एंड इवेल्युएशन वाले वीडियो में कि उसके लिए किसी भी क्राइटेरिया ऑफ गुड टेस्ट के लिए तीन चीज़ें होती हैं, वैज्ञानिक प्रमाणिकता, प्रशासनिक व्यवहारिकता एंड शैक्षिक प्रयोग। वैज्ञानिक प्रमाणिकता के अंतर्गत आपका reliability, validity, objectivity, norms and standard आते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्टिविटी भी रहेगा, वैलिडिटी भी रहेगा एंड रिलायबिलिटी भी होगा। तो यहाँ पे उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है विश्वसनीयता। रिलायबिलिटी का अर्थ होता है, तो दोस्तों रिलायबिलिटी का मतलब होता है विश्वसनीयता, मतलब एक ही समूह पर बनाए पर या एक से अधिक समूह पर जो परीक्षण बनाया गया है उसका बार बार टेस्ट किया जाए, प्रयोग किया जाए और परिणाम एक जैसा ही आए, उसे हम कहेंगे कि यह टेस्ट जो है रिलायबल है, विश्वसनीय है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर घ कि परीक्षण का प्रयोग किसी समूह पर बार बार किया जाए और परिणाम लगभग एक जैसा आए। नेक्स्ट है मोच यानी स्प्रेन का कारण है। जैसे कि दोस्तों मैंने बार बार आपको बताया है कि स्प्रेन और स्ट्रेन दो ऐसे चीज़ है जो बार बार आता है और मोच आपका आया ही था टी आर ई टू में, तो मोच यानी स्प्रेन और खिंचाव यानी कि स्ट्रेन। मोच जो होता है स्प्रेन, मैंने आपको ट्रिक बताया था कि स्प्रेन को स्प्रेन ना बोल करके स्प्रेन ली बोलिए, ली से एल से हो जाएगा लिगामेंट, और स्ट्रेन को स्ट्रेन ना बोल के स्ट्रेनम बोलिए, म से हो जाएगा मसल्स या टेंडन, ठीक है। तो स्प्रेन यानी कि जो मोच होता है वो लिगामेंट के अत्यधिक खिंच जाने से होता है। तो यहाँ पे लिगामेंट का जोड़ टूटना यहाँ पे राइट आंसर होगा।
ठीक है, तो लिगामेंट क्या करता है? दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ता है, और जो टेंडन होता है कंकाल मांसपेशियों यानी ऐच्छिक पेशियों को अस्थियों से जोड़ता है। याद रखिएगा, यानी टेंडन और मांसपेशी की चोट रहेगा तो स्ट्रेन यानी खिंचाव, और लिगामेंट की चोट रहेगा तो स्प्रेन यानी मोच होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल चोटें लगने का क्या कारण है? दोस्तों केयरलेसनेस, आपके पास जिम्मेदारी नहीं है, लापरवाह है तो भी लगेगा, ज्ञान की कमी है, अपर्याप्त प्रशिक्षण अच्छा से नहीं हुआ है तो भी होगा। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैधता यानी वैलिडिटी का क्या अर्थ है? तो दोस्तों गुड टेस्ट के लिए, किसी भी टेस्ट का परीक्षण करने के लिए रिलायबिलिटी, वैलिडिटी, ऑब्जेक्टिविटी, नॉर्म्स और स्टैंडर्ड आवश्यक होता है। उसमें से सबसे पहले वैधता निर्धारित की जाती है कि हम जिस चीज़ के लिए, जो चीज़ मापने के लिए हम टेस्ट को बनाए हुए हैं, क्या वही चीज़ माप रहा है कि कुछ और कार्य कर रहा है, उसी को कहते हैं वैधता। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा कि परीक्षण द्वारा उसी गुण को मापा जाना चाहिए जिसके लिए उसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेफड़ों की क्षमता का मापन होता है। तो दोस्तों फेफड़ों की क्षमता यानी कि श्वसन क्षमता को स्पायरोमीटर से मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी व्यक्ति को एक जैसी परिस्थिति में उसी परीक्षण से दो या दो से ज़्यादा बार माप लिया जाता है और ऐसी स्थिति में यदि परिणाम एक जैसा आए तो इस तरह के परीक्षण को क्या कहा जाएगा? तो क्वेश्चन पढ़ते ही आपने सही आंसर टिक कर दिया होगा। ये क्या कह रहा है कि उसी परीक्षण को दो या दो से यानी बार बार परीक्षण किया जा रहा है और परिणाम एक जैसे आ रहा है, मतलब कि वो रिलेबल है, विश्वसनीय है, सही है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका विश्वसनीय परीक्षण यानी रिलायबल टेस्टिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पेशी खिंचाव मसल्स पुल क्यों होता है? दोस्तों मसल्स पुल जो होता है पेशी के आवश्यकता से अधिक खींचे जाने से होता है। आवश्यकता से अधिक खींचता क्यों है जो, तो यहाँ पे पेशी के अत्यधिक खींच जाने से खनिज की कमी यानी मिनरल्स डिफिशियंसी कम हो जाता है। एंड खेलने से पहले पर्याप्त वार्म अप न करना, ये तो सबसे मेजर प्रॉब्लम है। तो उपरोक्त सभी जो है यहाँ पे लक्षण हैं मसल्स पुल के कारण है सभी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, फिर से एक क्वेश्चन रिपीट हुआ, मोच यानी स्प्रेन एक चोट है। तो मैंने जस्ट अभी बताया है कि स्प्रेन जो है यानी मोच वो लिगामेंट की चोट है और स्ट्रेन जो है वो टेंडन या मांसपेशी की चोट है। यहाँ पे पूछा है स्प्रेन यानी मोच, तो यहाँ पे स्प्रेन यानी मोच क्या है? अस्थिबंध यानी लिगामेंट की चोट है। लिगामेंट क्या करता है? दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ता है, इसमें लचक होती है जिसके कारण हम अंगों को मोड़ पाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, खेल चोटों को कम किया जा सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन दिया है मालिश द्वारा, सोना बाथ द्वारा, स्टीम बाथ द्वारा। ये सभी थोड़ा थोड़ा कारगर हैं, बट इस सभी में सबसे ज़्यादा कारगर है मालिश। मालिश जैसे हम वार्म अप करते हैं तो हमारे मांसपेशियों को जो लचीलापन और जो तोड़ते हैं और उसमें लचीलापन बढ़ता है, तो मालिश के द्वारा भी लचीलापन बढ़ता है, पर सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे चोटें कम आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा घाव की श्रेणी में आता है? तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको Sports medicine वाले पाठ में बताया हुआ है कि जो घाव है चार प्रकार के होते हैं, इसमें लेक्रेशन एंड एब्रेशन जो है दोनों घाव की श्रेणी में आता है, ठीक है। जैसे कि घाव घाव जो होता है चार प्रकार के होते हैं, इसका ट्रिक है पीला, पी I L A, ठीक है। इसका ट्रिक है पीला, पी I L A, ठीक है। पी से हो जाएगा पंचर, ठीक है, यानी नुकीली वस्तु से अंगों में छेद हो जाना। आई से हो जाएगा इंसीजन, यानी कट लग जाना। लैक्रेशन, यह से हो जाएगा लैक्सरेशन, यानी कि रगड़ लगकर रक्त आ जाना। और एब्रेजन होता है कि ऊपर वाला जो इसके त्वचा होता है, म्यूकस त्वचा, वो छिल जाता है, रक्त नहीं आता है, लाल पड़ जाता है। और एब्रेजन को हम लाल पड़ जाना यानी मैदान में गिर जाने इसके रगड़ लग जाने को, इसको हम एब्रेजन को turf burn, gate burn, floor या सिंडर बर्न आदि नामों से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी एक त्वचा संबंधी चोट है? तो दोस्तों अभी जस्ट मैं बताई हूँ, त्वचा छिल जाना एब्रेजन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्यूटन का द्वितीय नियम क्या है? तो दोस्तों आप सबको पता है न्यूटन के नियम के बारे में। न्यूटन जो है महान दार्शनिक और गणितज्ञ भौतिक शास्त्री थे इंग्लैंड के, और इन्होंने गति के तीन नियमों का प्रकाशन सोलह सौ सत्तासी में अपने प्रिंसिपिया पुस्तक में किया। इन्होंने तीन नियम दिए। पहला नियम जड़त्व का नियम, जिसे जड़ता का नियम, अकर्मण्यता का नियम, लॉ ऑफ इनर्शिया, गैलीलियो का नियम आदि नामों से जाना जाता है। और जिसके अंतर्गत एग्जाम्पल है नाव खेना, स्प्रिंट दौड़ों में स्टार्ट लेना, रोमन रिंग का प्रारंभ, हैमर थ्रो का प्रारंभ, कुश्ती के विरोधी को ऊपर उठाना, यह प्रथम नियम के उदाहरण एग्जाम्पल हैं। न्यूटन का द्वितीय नियम है संवेग का नियम, जिसे हम त्वरण का नियम, law of motion, law of acceleration, law of momentum, बल के प्रतिफल का नियम, परिणामी बल का नियम आदि नामों से जाना जाता है। जैसा कि न्यूटन का नियम पूछा भी था दोस्तों, तो याद रखिएगा जो अन्य नाम है, ठीक है। और द्वितीय नियम के अंतर्गत आपका एग्जाम्पल हो जाएगा रॉकेट का वायुमंडल में प्रक्षेपित करना, कुएं में से पानी खींचने पर रस्सी टूट जाना, ठीक है। एंड तीसरा नियम है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, जिसे law of action reaction and law of counter force, law of reciprocal action आदि नामों से जाना जाता है। तो यहाँ पे द्वितीय नियम पूछा हुआ है, तो द्वितीय नियम जो है द्रव सूत्र होता है बल बराबर मास गुणे एक्सेलरेशन यानी द्रव्यमान गुणे त्वरण। ये राइट आंसर हो जाएगा, द्वितीय नियम का उदाहरण है। यह दूरी और दिशा को दर्शाता है। एक निश्चित दिशा में संवेग परिवर्तन की दर को हुई वह दर का उस वस्तु पर लगाए गए बल के प्रतिफल का अनुपात त्वरण कहलाता है। इसे परिणामी बल का सिद्धांत भी कहा जाता है द्वितीय नियम को। यह भी राइट है। और जड़त्व का नियम प्रथम नियम को कहा जाता है, बट द्वितीय नियम क्या करता है, जड़त्व के कोण को दर्शाता है। यहाँ पे उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा न्यूटन के द्वितीय नियम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लीवर कितने प्रकार के होते हैं? लीवर यानी उत्तोलक, तो आप सबको पता है तीन प्रकार के होते हैं। इसका मैंने ट्रिक आपको बताया हुआ था, एफ ए आर। इसमें तीन चीजें होते हैं, यहाँ पे तीन चीजें होती हैं, force, axis and resistance. Force यानी बल, एक्सिस यानी फलक्रम, रेसिस्टेंस यानी भार। तो यहाँ पे जब इसका मैंने आपको ट्रिक बताया हुआ था तीन सौ बारह, क्या बताया हुआ था? तीन सौ बारह, यानी कि फर्स्ट प्रकार के लीवर में आपका क्या हो जाएगा, फर्स्ट प्रकार के लीवर में एक्सिस बीच में होगा, याद रखिएगा क्वेश्चन इससे जरूर आएगा, एक्सिस बीच में होगा। फर्स्ट प्रकार के लीवर में आपका एक्सिस बीच में होगा एंड सेकंड प्रकार के लीवर में रेसिस्टेंस यानी भार बीच में होगा और थर्ड प्रकार के लीवर में फोर्स यानी बल बीच में होगा। प्रथम प्रकार के उत्तोलक को संतुलन का लीवर कहते हैं, जिसमें एक्सिस बीच में होता है। इसमें हमारे बॉडी में एग्जाम्पल होगा बाह को फैलाना यानी extension of forearm and ankle flexion, सिर का आगे या पीछे झुकाना, वॉलीबॉल में स्मैश करना, वी सिटअप। एंड द्वितीय प्रकार के उत्तोलक में जो है रेसिस्टेंस यानी भार बीच में होता है, जिसे बल का लीवर कहते हैं। बॉडी में हमारा एग्जाम्पल हो जाएगा द्वितीय प्रकार के लीवर का प्लांटर फ्लेक्शन एंड पुशअप लगाना, जबड़े का खुलना बंद होना, वॉलीबॉल बास्केटबॉल में पंजी से जंप लेना। एंड तृतीय प्रकार के उत्तोलक में फोर्स बीच में होगा, जिसे गति का उत्तोलक कहते हैं, और इसका बॉडी में एग्जाम्पल हो जाएगा बाह को मोड़ना यानी arm flexion, thigh flexion, hamstring curl, घुटने का मोड़ना, सीटअप, हाथ को ऊपर को उठाना। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि लीवर का कौन सा भाग है। अभी मैं जस्ट बताई हूँ कि तीन चीज़ें होती हैं, एक्सिस, फोर्स और रेसिस्टेंस। यहाँ पे फोर्स, रेसिस्टेंस और एक्सिस, ये तीनों आपके लीवर के भाग हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन पूछ सकता है, सभी क्वेश्चन आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट दोस्तों, बल का प्रमुख प्रकार क्या होता है? तो वास्तविक रूप से इंटरनल फोर्स एक्सटर्नल फोर्स यानी आंतरिक और बाह्य बल होते हैं और जड़त्वीय बल भी होता है। तो यहाँ पे आप देखते हैं कि आंतरिक बल जो कार्य करता है, हमारे मसल्स कार्य करते हैं। बाह्य बल के अंतर्गत घर्षण बल, प्रतिरोध, हवा का प्रतिरोध आदि होते हैं। जड़त्वीय बल, इनर्शियल फोर्स, ये सभी उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोरंजन उपलब्ध करने वाले कितने अभिकरण होते हैं? तो चार अभिकरण होते हैं, शासकीय अभिकरण, स्वयंसेवी, निजी और व्यापारी। शासकीय में आपका एनसीसी, एनएसएस, स्वयंसेवी में वाईएमसीए, वाईडब्ल्यूसीए, निजी में नृत्य क्लब, ऑर्केस्ट्रा, वाद विवाद, व्यापारिक में टीवी प्रदर्शन, प्रदर्शनियाँ आदि आपके राइट आंसर होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि न्यूटन का प्रथम नियम है। जस्ट अभी तीनों नियम के बारे में मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। तो प्रथम नियम को जड़त्व का नियम कहा जाता है, ठीक है, लॉ ऑफ इनर्शिया। द्वितीय नियम को संवेग का नियम या त्वरण का नियम, तृतीय नियम को क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नर्चर को जाना जाता है। जैसे कि आपने पढ़ा हुआ जो हमारी पर्सनालिटी होती है या फिजिकल फिटनेस होती है उसको सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है आपका अनुवांशिकता और वातावरण, जिसको हम नेचर और नर्चर भी कहते हैं। नेचर को हम हेरिडिटी यानी कि जो अनुवांशिक गुण होता है एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी पर, उसको हम मेजर करते हैं, ठीक है। नेचर और नर्चर, प्रकृति और पोषण, ठीक है। तो जन्म देती है नेचर, ठीक है, और उसका पोषण करती है नर्चर यानी कि वातावरण। तो इसको आप फैमिली से जोड़ सकते हैं। दोस्तों मैं नेचर और नर्चर के बारे में डिटेल में बताई हुई हूँ sports psychology में, वृद्धि और विकास में, अच्छे से उसको देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यानी कि जो नेचर होता है यानी हेरिडिटी होता है वो हमें शक्ति प्रदान करता है, लेकिन उसका पोषण उसको बढ़ाता है, उसको पालन पोषण कौन करता है? इन्वायरमेंट यानी वातावरण, जिसको हम परिवार फैमिली से जोड़ सकते हैं। नेक्स्ट, रीसेट और मोशन का अध्ययन किसके अंतर्गत होता है? तो दोस्तों रीसेट और मोशन, जैसे कि आप गति का अध्ययन किसको कहते हैं? किनसियोलॉजी को। किनसियोलॉजी दो शब्दों से ग्रीक भाषा के बना हुआ है, काइनेसिस एंड लोगस। काइनेसिस का अर्थ होता है गति, लोगस का अर्थ होता है अध्ययन करना, यानी गति का अध्ययन करना, किनसियोलॉजी। यहाँ पे रीसेट और मोशन का अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। तो वस्तु हमारे द्वारा किस कोण पर, किस एंगल पर क्या फेंका जाएगा, उसका अध्ययन और मोशन का दोनों का अध्ययन किया जाता है बायोमैकेनिक्स के अंतर्गत, यानी कि जैव यांत्रिकी के अंतर्गत। आपका राइट आंसर हो जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एथलीट की चोटों का बचाव किया जा सकता है। तो दोस्तों सबसे कारगर उपाय है वार्मिंग अप करना, ठीक है। खेल से पहले वार्मिंग अप करना और कार्य समाप्त हो जाने के बाद कूलिंग डाउन करना। वार्मिंग अप के कारण जो है हमारी मसल्स में जो है लचीलापन बढ़ता है, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे चोटें कम आती हैं और ऑक्सीजन ग्रहण करने की उसकी क्षमता बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एब्डोमेन यानी पेट की मांसपेशी को विकसित किया जा सकता है। तो दोस्तों रनिंग से हम अपने शक्ति को डेवलप करेंगे, पुशअप से हम क्या करेंगे, पुशअप लगाएंगे तो हमारे बाँह की शक्ति और एंड्योरेंस बढ़ेगा, ठीक है। और बैक हाइपर एक्सटेंशन करेंगे तो उसमें लचीलापन बढ़ेगा। तो यहाँ पे एब्डोमिनल पेट की पेशी को विकसित किया जा सकता है। ये क्वेश्चन पूछा भी था और दूसरे प्रकार से पूछा था, ठीक है। वहाँ पे पूछा हुआ था टी आई टू में कि पार्टियल सीटअप से क्या विकसित होता है, तो पार्टियल सीटअप से आपका एब्डोमिनल, एब्डोमिनल यानी पेट की मांसपेशी विकसित होती है, तो यहाँ पे एब्डोमिनल क्रंच, ठीक है, आप लेट करके दोनों हाथ पीछे फंसा करके ऊपर उठाते हुए अपने जो है घुटने को हाथ के कोहनी से मिलाते हैं, तो क्रंच उसी को कहते हैं। इसमें सीधे फोर्स आपके पेट पे पड़ता है। ये भी आपका तृतीय प्रकार के लीवर के अंतर्गत आ जाएगा। जो सीटअप होता है जिसमें फोर्स जो है बीच में पड़ती है पेट पे, वो तृतीय प्रकार का लीवर आता है। तो एब्डोमिनल क्रंच जो है इससे हम पेट की पेट की मांसपेशी को विकसित कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एब्डोमिनल क्रंच बोलेगा, पार्टियल सीटअप बोलेगा, चाहे सीटअप बोलेगा, ठीक है, और पार्टियल क्रंच बोलेगा, ये सभी एब्डोमिनल यानी पेट की मांसपेशी को विकसित करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्ट्रेन, स्प्रेन और टेंडन इंजरी के में प्रथम चिकित्सा क्या होती है? जितने भी एथलेटिक्स प्रकार के चोटें हैं इन सभी में सबसे पहले हम बर्फ का प्रयोग करते हैं, तो बर्फ की थैली का प्रयोग यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यांत्रिकी यानी मैकेनिक्स भौतिक विज्ञान की वह शाखा है जिसका संबंध है। दोस्तों यांत्रिकी यानी मैकेनिक्स का संबंध मोशन और रेस्ट दोनों से है, ठीक है, मोशन और रेस्ट दोनों से है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा एक और दो दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निचले धड़ यानी लोअर टोर्सो में विकसित शक्ति विकसित करने का सर्वोत्तम तरीका क्या है? सबसे पहले टोर्सो जानिए, हमारे गर्दन से ऊपर का भाग और दोनों हाथ दोनों पैर को छोड़ दीजिए, खाली धड़ वाला भाग ऊपर बचेगा, उसी को हम टोर्सो कहते हैं। उसी को हम क्या कहते हैं? टोर्सो कहते हैं। जैसा कि आपने देखा होगा कि जब दौड़ समाप्त किया जाता है तो जब दौड़ तब तक समाप्त नहीं माना जाएगा जब तक इमेजरी लाइन को जो टोर्सो वाला कमर से कंधे तक का जो भाग होता है वो पार न कर ले, तो कमर से कंधे तक का भाग उसको टोर्सो कहा जाता है। तो आ, अपर टोर्सो में हमारा धड़ वाला भाग आ जाएगा, लोअर कमर वाला भाग आ जाएगा। तो कमर से कंधे तक का जो भाग होता है टोर्सो कहलाता है। तो निचले धड़ यानी लोअर टोर्सो यानी कमर तक का, कमर वाले भाग में विस्फोटक शक्ति विकसित करना है तो क्या किया जाएगा? तो दोस्तों इसके लिए आपका रेत में दौड़ क्या हो जाएगा? रेत में दौड़, रेत में दौड़ेंगे तो आपका जो कमर वाला लोअर टोर्सो वाला भाग है उसमें विस्फोटक शक्ति विकसित होगी, ठीक है। तो इस प्रकार क्वेश्चन आपका पूछ सकता है दोस्तों, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, एड़ी की चोट का तुरंत लक्षण क्या है? दोस्तों एड़ी की चोट का जो तुरंत लक्षण है ओडेमा यानी कि सूजन आ जाना। ओडेमा क्या होता है? बॉडी में कहीं भी सूजन हो जाना उसे ओडेमा कहा जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जैविक क्षमता यानी बायोलॉजिकल एबिलिटी इसकी सहायता से मापी जाती है। तो बायोलॉजिकल एबिलिटी जो है वेट स्पायरोमीटर से मापा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओडेमा तुरंत परिलक्षित करता है। दोस्तों जब हमारे शरीर में मोच आ जाता है, स्प्रेन हो जाता है, तुरंत वहाँ पे सूजन हो जाती है, सूजन को ही ओडेमा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनाबोलिक स्टेरॉयड है। दोस्तों जैसे कि हमारे डोपिंग को मुख्य रूप से बांटा गया है प्रदर्शन बढ़ाने वाले and all time banned, in competition banned and special game में बैंड। तो ये जो एनाबोलिक स्टेरॉयड है एक डोपिंग एजेंट भी है, एक प्रदर्शन बढ़ाने वाला एजेंट है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा क और ग दोनों, ठीक है। ये जो है डायरेक्ट पेशियों पर असर करता है, पेशियों में असीम असीम शक्ति और सहनशीलता बढ़ा देता है एनाबोलिक स्टेरॉयड। और डोपिंग के क्षेत्र में सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है एनाबोलिक स्टेरॉयड का, यानी खेल की दुनिया में सबसे अधिक डोपिंग के रूप में प्रयोग किया जाता है एनाबोलिक स्टेरॉयड का। एनाबोलिक स्टेरॉयड को हम शॉर्ट में ए ए एस भी बोलते हैं। ए से तात्पर्य होगा पहला ए से एनाबो एंड्रोजेनिक और दूसरा ए से एनाबोलिक स्टेरॉयड। एंड्रोजेनिक से तात्पर्य होता है पौरुष तत्व यानी कि मस्कुलिन, और एनाबोलिक से तात्पर्य होता है टिश्यू बिल्डिंग यानी ऊतकों का निर्माण। यह पेशियों की ताकत और सहनशीलता में असीम वृद्धि कर देता है और जो खिलाड़ी होता है मानसिक रूप से अपने को मजबूत समझने लगता है। महिलाएं द्वारा यदि महिलाएं यदि एनाबोलिक स्टेरॉयड का प्रयोग प्रयोग करेंगी या सेवन करेंगी तो उसमें पौरुष के तत्व गुण, पौरुष तत्व के गुण विकसित हो जाएंगे, जैसे कि आवाज़ भारी होना, दाढ़ी मूछ आना आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक्सीलरेशन कैपेसिटी कैपेसिटी एंड प्रतिक्रिया क्षमता ये किसके रूप है? जैसे कि आपने देखा होगा कि एक्सीलरेशन कैपेसिटी और प्रतिक्रिया क्षमता ये स्पीड और एजिलिटी दोनों के रूप हैं, यानी कोऑर्डिनेशन एंड स्पीड। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा फुर्ती यानी एजिलिटी। जैसे कि गति को विकसित करने का दो विधियाँ होती हैं, एक्सीलरेशन दौड़ एंड पेस रेस। तो यहाँ पे फुर्ती को ही पहले जो है एजिलिटी, जैसे कि फिजिकल फिटनेस के पांच भाग, physical motor skills related physical fitness को पांच भागों में बांटा गया है। जैसे कि आपको फिजिकल फिटनेस को पांच दो भागों में बांटा गया है, health related physical fitness and motor skill related physical fitness. Health related muscular strength, muscular endurance, flexibility and cardio respiratory endurance, body composition आता है। And motor skill related physical fitness के अंतर्गत strength, endurance, speed, flexibility, coordination ability. Coordination ability को पहले बोला जाता था दोस्तों, कोऑर्डिनेशन एबिलिटी को पहले एजिलिटी ही बोला जाता था, ठीक है। पहले क्या बोला जाता था? एजिलिटी को ही, यानी फुर्ती का नया नाम, आधुनिक नाम ही है कोऑर्डिनेशन एबिलिटी। तो कोऑर्डिनेशन एबिलिटी के अंतर्गत मैंने आपको बताया था सात प्रकार, जिसमें से A B C D R R O हमने बताया था। ए से हो जाएगा एडाप्टेशन एबिलिटी, अनुकूलन योग्यता, बी से हो जाएगा बैलेंस यानी संतुलन योग्यता, सी से क्यूपलिंग यानी युग्मन योग्यता, डी से डिफ्रेंसिएशन यानी पृथक्करण योग्यता, आर से रिदमिक एबिलिटी यानी तालमेल योग्यता, फिर आर से रिएक्शन एबिलिटी प्रतिक्रिया योग्यता, फिर ओ से ओरिएंटेशन एबिलिटी यानी निर्धारण योग्यता। यहाँ पे पूछा जाता है एक्सेलरेशन कैपेसिटी या प्रतिक्रिया क्षमता। जो गति होती है, मोशन होती है, वो पांच प्रकार का हमने आपको बताया हुआ था sport training में। पांच प्रकार का क्या था? रिएक रामलस यानी कि रिएक्शन एबिलिटी प्रतिक्रिया योग्यता, एक्सेलरेशन एबिलिटी त्वरण योग्यता, मो, मोमेंट एबिलिटी यानी गति योग्यता, और लोकोमोटर एबिलिटी प्रचलन योग्यता, स्पीड एंड्योरेंस यानी चाल सहनशीलता। इस आधार पर यहाँ पे आपका राइट आंसर फुर्ती नहीं होगा, आपका गति यानी स्पीड हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। जिस प्रकार से बुक में दिया हुआ है उस हिसाब से एक्सेलरेशन कैपेसिटी और प्रतिक्रिया क्षमता आपका स्पीड के अंतर्गत आ जाएगा, क्योंकि इस जो प्रतिक्रिया क्षमता है वो कोऑर्डिनेशन एबिलिटी यानी फुर्ती के अंतर्गत भी है, बट स्पीड के अंतर्गत आपका एक्सेलरेशन कैपेसिटी और प्रतिक्रिया क्षमता, गति की चाल, प्रचलन योग्यता या लोकोमोटर एबिलिटी और चाल सहनशीलता यानी स्पीड एंड्योरेंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वजन सहित शक्ति विकास का व्यायाम है? तो दोस्तों यहाँ पे आपका वजन सहित शक्ति विकास का व्यायाम है बेंच प्रेस। नेक्स्ट है, अंतराल प्रशिक्षण में होता है। तो दोस्तों इंटरवल ट्रेनिंग के बारे में मैंने आपको बार बार बताया हुआ है कि इंटरवल ट्रेनिंग को विकसित किया था 1920 में रेंडले व गॉर्चल और विकिला ने सहनशीलता व गति सहनशीलता को डेवलप करने के लिए। तो इसमें क्या होता है कि अनकम्प्लीट रिकवरी दिया जाता है, अधूरा क्षतिपूर्ति, जिसके अंतर्गत अभ्यास जो है कराया जाता है। अभ्यास के दौरान हृदय गति 180 प्रति मिनट पहुंच जाती है और 180 पहुंचते ही उसको अधूरी क्षतिपूर्ति के आधार पर रोक दिया जाता है और जैसे ही 120 या 130 हार्ट रेट पहुंचता है अभ्यास को पुनः शुरू कर दिया जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा व्यायाम की तीव्रता मध्यम से उच्च होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा वजन रहित शक्ति विकास का व्यायाम है? वजन रहित पूछा है, वह वजन सहित नहीं। अभी बेंच प्रेस मैंने आपको बताया था वजन सहित, यहाँ पे वजन रहित पूछा हुआ है। यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा जंप एंड जैक, ये वजन रहित शक्ति विकास का व्यायाम है और सब वजन सहित है, ठीक है।
नेक्स्ट दोस्तों, ताकत तथा गति दोनों का मिश्रण क्या कहलाता है? आपको कई बार मैंने बताया हुआ है, तो उसको विस्फोटक क्षमता जो है, विस्फोटक शक्ति जो है, ताकत और गति दोनों का मिश्रण होता है, संयुक्त रूप से होता है, जबकि शक्ति सहनशीलता, शक्ति और सहनशीलता दोनों का मिश्रण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रेडमिल का प्रयोग निम्न में से क्या मापने के लिए किया जाता है दोस्तों? तो ट्रेडमिल का प्रयोग कार्डियो रेस्पिरेटरी क्षमता मापने के लिए किया जाता है, ठीक है। और कार्डियो रेस्पिरेटरी अगर नहीं देगा तो सहनशीलता राइट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कांट योजन शब्द संबंधित है। दोस्तों यह चोट से संबंधित है। एकाएक बड़े वस्तु या भारी चीज़ों से एकाएक चोट लगता है जिसमें त्वचा नीला पड़ जाता है और उठ जाता है, उसे हम कांट योजन या ये आपका कांट योजन चोट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हार्वर्ड स्टेप टेस्ट निम्न मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो आपको सबको पता है कि हार्वर्ड स्टेप टेस्ट जो है उसको उन्नीस सौ तिरालीस में ल्यूसिन ब्रोहा ने कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस को मेजर करने के लिए बनाया हुआ था। तो जहाँ पे सहनशीलता वाला चीज़ आ जाएगा वहाँ पे कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस आ जाएगा, तो यहाँ पे सहनशीलता आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोनियोमीटर द्वारा क्या मापा जाता है? दोस्तों गोनियोमीटर के द्वारा लचीला यानी जोड़ों का कोण मापा जाता है, तो लोच यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि स्काउट एंड गाइड नामक कार्यक्रम किस प्रकार के मनोरंजन अभिकरण के अंतर्गत आते हैं? तो अभी मैं जस्ट बताई थी, स्काउट और गाइड जो है आपका हो जाएगा स्वयंसेवी के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्क्रेप त्वचा की चोट को क्या कहते हैं? जस्ट बताई हूँ इसी वीडियो में, त्वचा के छिल जाना एब्रेजन कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि फॉर्टलेक ट्रेनिंग का प्रयोग किया जाता है। तो फॉर्टलेक ट्रेनिंग का प्रयोग एक सहनशीलता विकसित करने के लिए यानी एंड्योरेंस डेवलप करने के लिए किया जाता है। फॉर्टलेक ट्रेनिंग की खोज उन्नीस सौ सैंतीस में गोस्टा होमलर ने किया था। यह स्वीडिश शब्द है जिसका अर्थ होता है गतिज खेल यानी कि स्पीड प्ले, और यह बिना पूर्व प्रॉपर प्लानिंग से किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रायोथेरेपी प्रथम उपचार के रूप में निम्न चोटों में दी जाती है। क्रायोथेरेपी यानी कि ठंडी चिकित्सा या बर्फ चिकित्सा को क्रायोथेरेपी बोला जाता है। यह सभी एथलेटिक्स प्रकार के चोटों जैसे कि स्प्रेन, स्ट्रेन में यानी क और ग दोनों में दिया जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाइड्रोथेरेपी में प्रयोग होता है। दोस्तों बर्फ पानी की चिकित्सा को पानी के द्वारा जल चिकित्सा को हाइड्रोथेरेपी बोला जाता है। नेक्स्ट है, एनाबोलिक स्टेरॉयड का प्रत्यक्ष प्रभाव पड़ता है। अभी जस्ट मैं बताई हूँ, एनाबोलिक स्टेरॉयड जो है खेल की दुनिया में सबसे अधिक प्रयोग किया जाता है डोपिंग के रूप में, और यह पेशियों की असीम शक्ति और सहनशीलता को बढ़ा देता है, तो डायरेक्ट इसका पेशियों पर प्रभाव पड़ता है, याद रखिएगा। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में पचास एम सी क्यू क्वेश्चन। इसमें से आज से मैंने जो भी प्रैक्टिस कराई हुआ है पचास में, इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस तो इसी में से फर्स्ट आएंगे दोस्तों। तो मेरे साथ बस बने रहिए, मैंने जो भी प्रैक्टिस कराया हुआ है उसको दिल से लगा लीजिए, अवश्य आप सफल होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में डेली बेसिस पे। अब आप दोनों टाइम आपको वीडियो मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।